डीप Concept Talk फिर से शुरू हो रहा है। तो डीप Concept Talk आप लोगों की डिमांड थी जो बीच में रुक गया था, तो ये भी यानी डीप किसी एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पर अब साल भर चर्चा चलेगी, आप डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पाएँगे। तो डीप Concept Talk में आज हम लोग जिस संगठन को ले रहे हैं उसका नाम है इंटरनेशनल Maritime Organization। मेरे प्यारे बच्चों, इसको क्यों ले रहे हैं? इसका हिंदी में है अंतरराष्ट्रीय समुद्री संगठन। यह डीप Concept Talk हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि कुछ प्रश्न डायरेक्ट ऑर्गेनाइजेशन से आ रहे हैं, तो अब की बार अगली बार छोड़ेंगे नहीं, 24 में चाहे जो पूछोगे एक साल में सारे ऑर्गेनाइजेशन करा दूँगा। तो 2023 में जीएस पेपर 2 में आपसे पूछा गया था, समुद्र ब्रह्मांड का एक महत्वपूर्ण घटक है। उपरोक्त कथन के आलोक में पर्यावरण की रक्षा और समुद्री संरक्षण एवं सुरक्षा को बढ़ाने में आईएमओ यानी अंतरराष्ट्रीय समुद्री संगठन की भूमिका पर चर्चा करें। Sea is an important component of the cosmos, इसी को लेकर के इंटरनेशनल Maritime Organization पर आपसे प्रश्न पूछा गया था कि इस स्टेटमेंट की लाइट में आपको क्या बताना है कि भाई इस संगठन का एनवायरमेंट और एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने में और मैरीटाइम सेफ्टी और सिक्योरिटी को बढ़ाने में क्या भूमिका है। तो आज हमने यही संगठन आपके सामने लिया है, इंटरनेशनल Maritime Organization। आइए इसके बारे में एक एक चीज बहुत अच्छे से पढ़ते हैं जिससे अब ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पर कोई भी समस्या आपको ना हो, ध्यान रखिएगा यहां पर, ठीक है। अब आते हैं the international Maritime Organization क्या है मेरे प्यारे बच्चों। यह एक स्पेशलिस्ट एजेंसी है। क्या है? स्पेशलिस्ट एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की, यानी यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। पहला फैक्ट आपको यह याद रखना है यहां से मेरे प्यारे बच्चों। और इसे जिनेवा कन्वेंशन के द्वारा अपनाया गया है 1948 17 मार्च को यूएन इन जेनेवा, तो हम कह सकते हैं जेनेवा कन्वेंशन के द्वारा इसे 17 मार्च 1948 को अपनाया गया है, ठीक है। सबसे पहले इसका नाम क्या था? इसका नाम था inter governmental maritime consultative organisation, यानी अंतर सरकारी विभिन्न सरकारों के बीच समुद्री सलाहकार संगठन के रूप में यह काम करता था, यानी विभिन्न सरकारों को सलाह दिया करता था। फिर इसका नाम 1982 में 1982 में इंटरनेशनल Maritime Organization अंतरराष्ट्रीय समुद्री संगठन कर दिया गया। अब यह प्रश्न आपसे बन सकता है, ध्यान रखिएगा, यानी आईएमओ के बारे में प्रीलिम्स का ये क्वेश्चन बन सकता है मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा कि इनमें से दिए गए कथनों में से कौन सा सही है या कितने सही। इसकी पहली बैठक होती है जैन 1959 में, यानी जनवरी उन्नीस सौ उनसठ में। इसका हेडक्वार्टर प्रीलिम्स के लिए याद रखिएगा, इसका हेडक्वार्टर है लंदन में, और इसके कितने सदस्य 174 मेंबर, और इसके तीन एसोसिएट यानी सहयोगी सदस्य हैं। इसके बाद अब आप देख सकते हैं अगला चीज, अगर कोई भी गवर्नमेंट यानी ये जितने देशों ने आईएमओ को स्वीकार किया है, आईएमओ कन्वेंशन को स्वीकार कर लिया है, तो फिर वह इसे अपने नेशनल लॉ में शामिल करती है। यानी जैसे हिंदुस्तान ने आईएमओ को स्वीकार किया है तो आईएमओ से संबंधित जो भी कानून होते हैं उसे हमें अपने नेशनल लॉ, राष्ट्रीय कानून में भी शामिल करना पड़ता है। यानी हम अपने कानून में ये बताते हैं कि हम अंतर्राष्ट्रीय समुद्री पर्यावरण और उसके संरक्षण पर विशेष ध्यान देंगे। तो ये आप यहां से देख सकते हैं। यह फिर इसके बाद इसका काम क्या है मेरे प्यारे बच्चों, आईएमओ क्या करता है, ग्लोबल स्टैंडर्ड निर्धारित करता है। किस चीज का? अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग की सुरक्षा, संरक्षा और पर्यावरण संरक्षण, यानी जो भी व्यापार समुद्र के रास्ते हो रहा है उसकी सुरक्षा, संरक्षा और इसके साथ साथ जो भी यानी शिप्स जा रहे हैं समुद्र में उनके कारण से पर्यावरण को नुकसान ना होने पाए, इस विषय पर भी यह क्या करता है, मानक निर्धारण करने वाला प्राधिकरण यानी नियम कानून बनाने वाला प्राधिकरण है। यह ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे बच्चों। तो यह हो गया। अब इसकी मुख्य भूमिका क्या है, इसका मेन रोल क्या है, ऐसा भी पूछ सकता है। क्रिएट करना क्या, regulatory framework for the shipping industry, यानी शिपिंग उद्योग के लिए एक नियामक ढांचा तैयार करना मेरे प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। यानी जिससे जो शिपिंग इंडस्ट्री है वह नियम कानून के दायरे में रह करके काम करे और जिसे सभी सदस्य राष्ट्र जो भी आईएमओ के मेंबर हैं वो उसको अपना लें। तो रोल ऑफ आईएमओ भी हो गया। इसके उद्देश्य क्या है, सिंपल है, जो रोल है वो उद्देश्यों के साथ अपने आप जुड़ा हुआ है, वही सारे पॉइंट यहां पर लिखे हुए हैं। डेवलप एंड मेंटेन क्या क्या मेरे प्यारे बच्चों, शिपिंग के लिए एक अच्छा फ्रेमवर्क बनाना, यानी शिपिंग बहुत अच्छे से चले इसके लिए। इसके अलावा जो भी जहाज समुद्रों में चल रहे उनकी सुरक्षा और संरचना, उनकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। इसके अलावा शिपिंग से संबंधित जो भी पर्यावरणीय चिंता है, शिपिंग से संबंधित जो भी एनवायरमेंटल कंसर्न है उसकी देखभाल करना। जैसे समुद्र में जहाज चलते हैं तो तेल का रिसाव हो जाता है, ठीक है ना, ऑयल का रिसाव हो जाता है। इस पर 2023 में ही आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। फिर कह रहा है handling legal matters from maritime cases, यानी समुद्री मामलों में मान लीजिए दो देशों के बीच कोई विवाद हो जाए शिपिंग से संबंधित, उन सभी की कानूनी देखभाल यही करेगा। इसके अलावा यह सदस्य देशों को टेक्निकल कोऑपरेशन यानी तकनीकी सहायता प्रदान करता है। इसके साथ साथ यह शिपिंग की ओवरऑल एफिशिएंसी यानी शिपिंग की दक्षता में सुधार करता है। इसके अलावा यह समुद्री प्रदूषण, यानी जहाज़ जो शिप जो मरीन पोल्यूशन करते हैं, यानी जहाज़ जो समुद्री प्रदूषण करते हैं, यानी तेल वगैरह का रिसाव, यह उसके बारे में भी देखभाल करता है, ध्यान रखता है। अब आता है इंडिया एंड आईएमओ। इंडिया इसका सदस्य कब से बना? 1959 से भारत आईएमओ का सदस्य बना है मेरे प्यारे बच्चों। और भारत को आईएमओ के 10 सबसे बड़े largest interest in international seaborne trade देशों में रखा गया। यह भी प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी हिंदुस्तान विश्व के उन शीर्ष 10 देशों में शामिल है जो समुद्री व्यापार में सबसे ज़्यादा रुचि रखते हैं। तो ऐसा भी प्रश्न आ सकता है कि भारत आईएमओ के 10 अंतरराष्ट्रीय समुद्री व्यापार में सबसे ज़्यादा रुचि रखने वाले राज्यों में शामिल है या शामिल नहीं है, तो आप इसको यहाँ से भी देख सकते हैं। अब इसके बाद आता है 2019 में एक कन्वेंशन हुआ था जिसे हम कहते हैं हांगकांग कन्वेंशन। अब यह भी आपको पता होना चाहिए, हांगकांग कन्वेंशन 2019 में ये आईएमओ का ही हांगकांग कन्वेंशन है जिसको भारत ने 2019 में स्वीकार किया है। इंडिया ने क्या किया है मेरे प्यारे बच्चों? पुष्टि की है, रेटिफाई किया है। जरा इस सब शब्दों को पकड़िएगा, रेटिफाई कर दिया है, इसको भी अच्छे से समझ लीजिए। फिर इसके बाद आता, अब आता है प्रीलिम्स के लिए हांगकांग कन्वेंशन क्या, पूरा नाम इसका क्या है मेरे प्यारे बच्चों? Hong Kong International Convention for the Safe and Environmentally Sound Recycling of Ships. नाम याद रखिएगा, जहाजों के सुरक्षित और पर्यावरण अनुकूल पुनर्चक्रण के लिए हांगकांग अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन। मतलब क्या है? रिसाइकलिंग। मेरे प्यारे बच्चों, जैसे कोई भी शिप होता है जो समुद्र में चल रहा है, उस हर एक शिप का एक टाइम पीरियड होता है कि 10 साल, 20 साल, 50 साल, जितना भी होता है, उसके बाद वो शिप क्या होता है, खराब हो जाता है। उसकी रिसाइकलिंग की सभी प्रोसेस, सभी प्रक्रियाओं को हांगकांग कन्वेंशन के द्वारा देखा जाता है। याद रखिएगा 2009 में इसे आईएमओ ने अपनाया। अब आपके मन में आएगा सर क्यों देखा जाता है? तो भाई रिसाइकलिंग इस ऐसी होनी चाहिए कि रिसाइकलिंग, भाई कोई जहाज़ जब तोड़ा जाएगा तो उसके कारण से मानव के स्वास्थ्य पर भी नुकसान हो सकता है, उसकी सुरक्षा को नुकसान होता है, पर्यावरण के लिए भी खतरा हो सकता है। तो ये हांगकांग कन्वेंशन रिसाइकलिंग से संबंधित मुद्दों को देखता है। भारत ने इसको रेटिफाई कर दिया है, लेकिन इसे अभी तक लागू नहीं किया गया है। ये अभी की इसकी स्थिति है, रेटिफाई इंडिया ने कर दिया लेकिन ये अभी लागू नहीं। तो आपने क्या पढ़ा? आपने पढ़ा आईएमओ, आपने पढ़ा हांगकांग कन्वेंशन। मेरे प्यारे बच्चों, इंडिया का इसके साथ क्या रिलेशन है, आपने यह भी बहुत अच्छे से कर लिया। यूपीएससी ने आपसे प्रश्न पूछा था 2023 में आपके सामने कि समुद्री समुद्र ब्रह्मांड का एक महत्वपूर्ण घटक है। उपरोक्त कथन के आलोक में पर्यावरण रक्षण और समुद्री सुरक्षा एवं संरक्षा को बढ़ाने में आईएमओ की भूमिका, क्या अब सारे बच्चे आईएमओ की ये भूमिका कर पाएँगे? ठीक है, क्या सारे बच्चे कर पाएँगे अब? चलिए बताइए, क्या आप सब अब इसको कर पाएँगे, इस क्वेश्चन को, इसके बारे में सोच पाएँगे? फटाफट बताइए।